ये अंतर्यात्रा सूत्र कहता है, अंतर्यात्रा है कर्मों में लिप्त हुए बिना सारे कर्मों से गुजरना। कर्म तो जीवन में घटेंगे ही, जीवन है तो कर्मों का सिलसिला चलता रहेगा। समस्या है कर्मों में लिप्त हो जाने की। आम व्यक्ति जो कर्मों से गुजरता है उसका यही ढंग है कि वो हर कर्म में लिप्त रहता है। अंतर्यात्रा जो है वो कर्मों में लिप्त हुए बिना कर्मों से गुजरना है, तभी तो कुछ अंतर आएगा जीवन में। zen दर्शन में इसको इसी तरह से कहते हैं कि नदी से गुजरो लेकिन नदी तुम्हारे पैरों को गीला ना करे। नदी से गुजर गए तुम, नदी ने तुम्हारे पैरों को गीला नहीं किया, कैसे होगा? पानी में जाओगे तो पानी तो पैरों में लगेगा। नहीं, बाहरी बातों का यहाँ पे कोई मतलब नहीं होता, आंतरिक बातें। कर्मों से व्यक्तिगत तादात्म्य को जोड़ना। जितना भी कर्म सिद्धांत बना है उसके अपने अपने ढंग हैं, अपने धरातल हैं। कर्मों के क्या परिणाम हैं, नहीं हैं, लोग इसमें उलझते हैं, उलझते उलझते उसको जन्म जन्म तक खींच ले जाते हैं। वो सब उस बात को ठीक से न समझ पाने के कारण। अगर व्यक्ति किसी भी कर्म से लिप्त हो जाएगा, यानी कि उसको ऐसा लगेगा कि ये मैंने किया है, तो उसका परिणाम भी उसको वैसे ही दिखाई देगा कि जैसे उसका परिणाम उसको मिल रहा है। दूसरा जो वास्तविक धरातल है, गहरा धरातल है अध्यात्म का, कि सारे कर्म घटते हैं, हम करते नहीं, घटते हैं। तो कर्मों से हम व्यक्तिगत लिप्तता हटा लेते हैं, व्यक्तिगत लगाव हटा लेते हैं। अब मनुष्य क्या करना चाहता है कि वो बुरे कर्मों से तो अपने को अलग करना चाहता है जो उसके माध्यम से हो जाए, और जो अच्छा उसके माध्यम से उससे वो जुड़ना चाहता है, क्योंकि उससे उसको लगता है कि हमने किया तो इससे हमको प्रशंसा मिलेगी, हमको सम्मान मिलेगा। दोनों बातें, चाहे वो अच्छे हों, बुरे हों, कम अच्छे हों, ज़्यादा अच्छे हों, इन बातों से कोई फर्क नहीं पड़ता।
वास्तविकता यही है कि सारे कर्म बस हमारे माध्यम से घट रहे हैं। ये अकर्ता की स्थिति आ गई। अब जब किसी के अंदर ये समझ बढ़ती जाती है अकर्ता की, कि कर्म हमारे माध्यम से घटते हैं, हम करने वाले नहीं हैं, तो कर्मों से लिप्त होना धीरे धीरे रुकता है। नहीं तो कर्मों से लिप्त होना रुक नहीं सकता। वो आइडेंटिफिकेशन है, व्यक्तिगत तादाद में है। जितना कर्तापन उतनी लिप्तता, जितनी लिप्तता कर्म में उतना ही दुख। सूत्र कहता है बस ऐसे गुजर जाओ जैसे कि तुमने कुछ किया ही नहीं। अब दुविधा व्यक्ति को आती, कर तो हम ही रहे तो हम लिप्त कैसे ना हो। हमारे अंदर अस्तित्व ने वो सारी क्षमता, वो सारी संस्कारबद्धता, कंडीशनिंग, वो सारी प्रोग्रामिंग दी है कि हम ऐसे ही सब कुछ करेंगे जैसे हम कर रहे हैं, लेकिन वस्तुतः वो विराट सत्ता ही सब कुछ कर रही है। अब व्यक्ति को निरंतर ये बात याद रखने की जरूरत नहीं है कि नहीं नहीं विराट सत्ता ही सब कुछ कर रही है, परमात्मा ही सब कुछ, ये याद रखने की जरूरत नहीं है। तो समझ आएगी तो एक बार अंदर बैठ गई। व्यक्ति जब करेगा तो व्यवहारिक उपयोगिता यही है कि उसको हमेशा ऐसे ही लगेगा जैसे मैं ही कर रहा हूं। करने के विकल्प होंगे, करने के चुनाव होंगे, क्षमता होगी, लेकिन मूल रूप से पीछे वो जो सर्वव्यापी चेतना है उसके माध्यम से ही सब काम हो रहे होते हैं। तो इसमें व्यक्तिगत तादात्म्य को हटा लेना है। व्यक्तिगत तादात्म्य तब पैदा होता है जब व्यक्ति कर्तापन के गहरे उससे संस्कार से जुड़ गया होता है। उसको लगता है बस मैं ये कर रहा हूं, मैंने ये किया है। वो उसको घेरता रहेगा, एक जैसे जाला घेर लेता है किसी भी चीज को चारों तरफ से, तो वो वो जाला उसको घेर लेता है। मूल बात वो है नहीं, लेकिन मान्यताएं मान्यताएं व्यक्ति को अटका लेती हैं। इस बात के लिए केवल और केवल गहरी समझ ही आवश्यक है और कुछ नहीं। समझना, इस बात को अपने अंतरतम में गहरे से गहरे बिठा लेना। इसी बिंदु पर हमको Buddha का वो वचन जरूर याद रखना चाहिए जब उन्होंने कहा अपने जीवन के अंतिम पड़ाव पर, events happen, consequences happen, deeds are done, but there is no personal doer. घटनाएं घटती हैं, परिस्थितियां बनती हैं, क्रियाएं होती हैं, लेकिन करने वाला कोई नहीं। अर्थात वो अस्तित्व, वो सत्ता ही सब कुछ कर रही है। जब ये समझ आ गई तो फिर लिप्त होने का कोई विषय नहीं रहा। और फिर क्या होता है कि हम चारों तरफ के सारे वातावरण से अपने कर्मों की शक्ति भी ग्रहण करते हैं।
जो व्यक्ति अपने कर्मों में बहुत वैयक्तिक रूप से इंडिविजुअली ऑब्सेस्ड होकर, आइडेंटिफाई होकर करता है, तो उसके कर्मों में कई बार शक्ति भी उतनी नहीं हो पाती, क्योंकि हम सीमित ढंग से उसको चलते हैं। लेकिन अगर कोई व्यक्ति एक माध्यम की तरह अपने कर्मों में प्रवेश करता है तो उसको आसपास के अस्तित्व से भी बहुत शक्ति मिलती है, क्योंकि वो फिर अनंत स्रोत से जुड़ा हुआ अनुभव करता है। तो कर्मों की गुणवत्ता भी बदल जाती है। कर्मों में लिप्त होकर जीने पर कर्मों की गुणवत्ता भी गिरती है और कर्मों से अलिप्त होकर जीने में कर्मों की गुणवत्ता भी बढ़ती है, यानी कि हमारी क्रियाओं की गुणवत्ता, क्वालिटी। सूत्र बहुत ही संक्षेप में सीधे एक धार की तरह बात हमारे सामने रख देता है कि ऐसे जियो, कर्मों से गुजरो बिना लिप्त हुए, नदी से गुजरो बिना नदी को स्पर्श किए। जैसे कमल खिल जाता है नीचे से पूरी तरह अस्पर्शित, तो कमल में भी क्या चीज आई? वो आई अलिप्तता, वो अलिप्त है। उपयोग हो रहा है सारी परिस्थितियों का, लेकिन उसमें लिप्तता नहीं है। तो अपने व्यक्तिगत ढांचे को हटा लेना। अब व्यक्तिगत ढांचे को हटा लेने में पहली बात तो यह होगी कि व्यक्ति को जो पीड़ा है, अपराध बोध है, संताप है, पश्चाताप है जीवन में तमाम चीज़ों के करने या ना करने का, वो उनसे मुक्त होगा। लेकिन जो दूसरा पहलू है उससे मुक्त नहीं होना चाहता व्यक्ति, इसीलिए वो कर्मों में लिप्त होता चला जाता है, तादात्म्य बनाता चला जाता है। फिर हम प्रशंसा से, सम्मान से और उस कर्म से जो हम हमको लगता था कि मैंने ऐसा किया और उससे हम गौरवान्वित अनुभव कर रहे थे, वो सब भी विदा हो जाता है। हम तटस्थ दृष्टा जैसे हो जाते हैं। अब व्यक्ति जब तक उस तटस्थ दृष्टा की असीम शांति को ना अनुभव कर ले, वो जो शांति है उसका जो एक गहनतम आनंद है उसको ना अनुभव कर ले, तब तक उसका मन नहीं मानता कि हम ये सम्मान, ये गौरवान्वित होना, ये सब छोड़ दें। जाएंगे तो दोनों ही, अच्छे और बुरे दोनों परिणाम जाएंगे। तो जब इसके लिए व्यक्ति तैयार हो जाता है और उस तटस्थ दृष्टा के साथ सहजता से जीना सीख लेता है, तो उसके जीवन में अंतर्यात्रा का वो गहरा तल प्रकट होता है। जब वो कर्मों से गुजर तो रहा है, लेकिन कर्म उसे लिप्त नहीं करते, अलिप्त, अस्पर्शित।